हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं Sai Techvision YouTube Hindi channel. मैं हूं संजय, स्वागत करता हूं आप सभी का। दोस्तों, आप लोगों के काफ़ी सारे कमेंट आ रहे हैं कि आज के रेट में इंटेल के बेस्ट प्रोसेसर के बारे में बता दीजिए कि अगर आज हम प्रोसेसर खरीदना चाहते हैं, यानी सीपीयू बिल्ड करना चाहते हैं, पीसी बिल्ड करना चाहते हैं, तो आज के रेट में अगर हमें इंटेल ही बाय करना है तो कौन-कौन से प्रोसेसर हैं जिनको हम बाय करें तो हमारा पैसा बेकार नहीं जाएगा, उसके बारे में बताइए। क्योंकि आज के रेट में सेमीकंडक्टर्स का रेट बहुत ही ज़्यादा बढ़ा हुआ है, जिसके वजह से ही जितने भी प्रोसेसर्स वगैरह हैं, ये जितने भी सारे कंपोनेंट्स हैं, उन सभी का प्राइस बहुत ही ज़्यादा बढ़ चुका है। तो आज के रेट में कौन-कौन से प्रोसेसर बेहतर हो सकते हैं प्राइस वाइज, उन सब के बारे में हम लोग बात करेंगे। तो उसे समझने के लिए आप इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहें और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें, क्योंकि आपका एक लाइक हमारे लिए बहुत ही बड़ा मोटिवेशन का काम करता है। और कमेंट करते रहें कि आपको किस टॉपिक पर वीडियो चाहिए, उस टॉपिक पर मैं वीडियो बनाने की कोशिश करूंगा। तो आइए दोस्तों समझते हैं कि वो कौन-कौन से प्रोसेसर हो सकते हैं। तो एक्चुअली इन सारे प्रोसेसर का मैं एक रेट का कैटेगरी बताऊंगा, प्राइस जो है उसका एक रेंज बताऊंगा। उस रेंज के अंदर अगर वो मिलता है तो ही बाय करें। अगर मैं बेस्ट कह रहा हूं तो प्राइस के हिसाब से वो बेस्ट है। ऐसा ना हो कि वो प्रोसेसर बहुत ही हाई रेंज में ले लें और हो सकता है कि उससे बेहतर प्रोसेसर उसी रेंज में दूसरा आ रहा हो। तो ये प्राइस को ध्यान में रखते हुए हमारे नज़र में वो प्रोसेसर बेस्ट हो सकता है। और प्रोसेसर का जो प्राइस है वो आप ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों में ही देखें। कई बार क्या होता है कि ऑनलाइन प्रोसेसर शॉर्टेज हो जाता है, जिसके वजह से तुरंत वो हाई हो जाता है। आप ध्यान नहीं देते, आप उसको बाय कर लेते हैं और वही प्रोसेसर मार्केट में ऑफलाइन बहुत ही सस्ता मिल रहा होता है। तो जब भी आप प्रोसेसर बाय करने जाते हैं तो आप मार्केट के ऑफलाइन जरूर एक बार ट्राई करें कि प्रोसेसर का क्या प्राइस चल रहा है। आप जहां भी रहते हैं वहां के मार्केट में एक बार ट्राई करें और अमेजॉन पे ट्राई करें, ऑनलाइन ट्राई करें और टैली करने के बाद जहां सही हो और उस रेंज के अंदर आता है तो आप उसको बाय करें। तो सबसे पहले हम प्रोसेसर की बात करते हैं। अगर आपका बजट सात से आठ हजार का है, हम gaming को ध्यान में रखते हुए बात करेंगे, क्योंकि आज के रेट में जो हमारा यंग जनरेशन है पीसी बिल्ड कर रहा है तो उसका कहीं ना कहीं उद्देश्य रहता है कि वो gaming भी करेगा, गेम भी खेलेगा। तो हम gaming को ध्यान में रखते हुए और एडिटिंग्स को, क्योंकि हमारा यूथ जो है ऑनलाइन काम भी करने जा रहा है तो उसको वीडियो एडिटिंग्स भी करने की जरूरत पड़ सकती है। तो इस टाइप का अगर काम है तो इन सारी चीज़ों को ध्यान में, गेमिंग्स और एडिटिंग्स को भी साथ में हम ध्यान में रखते हुए हम बात करेंगे। तो सबसे पहला प्रोसेसर, अगर आपका बजट सात से आठ हज़ार के बीच में है तो आपको प्रोसेसर कौन सा लेना चाहिए? तो उसके लिए आपको लेना चाहिए I three ninety one hundred F.
ये एफ सीरीज का है, यानी कि इस प्रोसेसर के साथ में आपको ग्राफिक कार्ड लगाना ही पड़ेगा। अगर आपके पास कोई भी पुराना ग्राफिक कार्ड है और आप जो है अपग्रेड करना चाहते हैं तो आप ये प्रोसेसर बाय कर सकते हैं। लेकिन ये प्रोसेसर तभी बाय करें जब इसका प्राइस आपको मिलता है सात से आठ हजार के बीच में मिलता है, तभी आपके लिए सही होगा। उसके अलावा प्रॉब्लम एक और आ जाती है, चूंकि ये एंट्री लेवल के प्रोसेसर हैं, यानी जिनका बजट कम है उनके लिए है, तो जिनका बजट कम है उनके लिए ग्राफिक कार्ड खरीदना एक बहुत ही बड़ा चैलेंज बन जाता है, क्योंकि आज के डेट में अगर हम ग्राफिक्स की बात करें तो एक बेहतर ग्राफिक या तो आप 1650 लें या फिर 1660 सुपर लें। ये दोनों जो ग्राफिक है कम से कम ये अगर है तो आप अच्छे से gaming का एंजॉय कर सकते हैं, अच्छे से आप एडिटिंग्स भी कर सकते हैं। इसके नीचे वाले जितने भी ग्राफिक्स हैं उनका कोई खास मजा आने वाला नहीं है। आज के हिसाब से अगर देखा जाए, अगर आज के इस डेट में पीसी बिल्ड करते हैं तो कम से कम ये ग्राफिक होना चाहिए 1650, 1660 सुपर, ये ग्राफिक के साथ जा सकते हैं। और ये जो ग्राफिक हैं आज के रेट में इतने महंगे हो गए हैं, मार्केट में शॉर्टेज चल रही है, बहुत ही ज़्यादा महंगे हो गए हैं। तो यहाँ पर अगर हम बात करें तो अगर आपका बजट बनता है या फिर आपके पास ग्राफिक है या फिर आप अरेंज कर लेते हैं कोई भी सेकेंड हैंड ग्राफिक के साथ में, तो आप एफ सीरीज का प्रोसेसर बाय कर सकते हैं। या फिर अगर आपके पास ग्राफिक नहीं है या फिर आप चाहते हैं कि इस वक्त किसी भी तरह काम चल जाए, लेकिन ये जो हमारा पीसी है इसको आगे चल करके हम अपग्रेड कर पाएं किसी अच्छे ग्राफिक के साथ में, 1650 या फिर 1660 सुपर लगा लें, तो उसके लिए अभी फिलहाल काम चलाने के लिए आप आई थ्री नाइन्टी वन हंड्रेड ले सकते हैं विदाउट एफ। एफ वाला लेंगे तो आपको ग्राफिक कार्ड लगाना ही पड़ेगा, विदाउट एफ लेंगे तो उसके अंदर आई जी पी यू होता है, इंटरनल ग्राफिक होता है, जिससे आपका डिस्प्ले आ जाएगा। बाकी सारे के सारे स्पेसिफिकेशंस वही हैं, यानी कि आपका काम चल जाएगा। आप नॉर्मल सेटिंग पर गेमिंग्स भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन विदाउट एफ नाइन्टी वन हंड्रेड जो है ये दस हजार रुपये के आसपास में अगर आपको मिलता है तो लेना चाहिए। 10 से ग्यारह हजार के बीच में अगर मिलता है तो आप इसको ले सकते हैं, एंट्री लेवल के प्रोसेसर में कोई दिक्कत नहीं है और इसके साथ पीसी को बिल्ड कर सकते हैं। इन सबके साथ मदरबोर्ड कौन सा लगेगा वो हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर बात करेंगे, क्योंकि वीडियो बहुत ही ज्यादा लंबी हो जाएगी। तो जिनका ये बजट है वो इन दोनों प्रोसेसर में से आप कोई भी बाय कर सकते हैं, ऑफलाइन ऑनलाइन को ध्यान में रखते हुए। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट प्रोसेसर। तो जो नेक्स्ट प्रोसेसर है वो है टेंथ जनरेशन, आई थ्री का टेंथ जनरेशन, यानी टेन वन हंड्रेड एफ या फिर I three ten one hundred only without F और एफ के साथ में। अगर ग्राफिक लगाना ही है तो एफ सीरीज का ले सकते हैं, 10 से ग्यारह हजार के बीच में मिलता है तो आप एफ सीरीज वाला ले सकते हैं।
वहीं पर टेन वन हंड्रेड टेंथ जनरेशन का ही अगर आपको ग्राफिक नहीं लगाना है तो विदाउट एफ ले लीजिए, लेकिन ये तेरह से चौदह हज़ार के बीच में मिलेगा। इस रेंज में आप इसको ले सकते हैं। ये बहुत ही अच्छा प्रोसेसर है। पूरा डिटेल्स देखना है तो प्रॉपर इसका डिटेल्स आप यूट्यूब पर वीडियोस देख सकते हैं, पूरी डिटेल्स इसकी मिल जाएगी, स्पेसिफिकेशंस वगैरह आप इसका देख सकते हैं। पूरी डिटेल्स बताने लगूंगा तो वीडियो बहुत ही ज़्यादा लंबी हो जाएगी। और ये जो प्रोसेसर है फोर कोर एट थ्रेड्स का प्रोसेसर है, जो कि बहुत अच्छा परफॉर्मेंस आपको दे देगा। इसकी बेस फ्रीक्वेंसी 3.60 गीगाहर्ट्ज़ है और बूस्ट करने के बाद जो है आप इसको 4.3 गीगाहर्ट्ज़ तक लेकर के जा सकते हैं। तो कहीं ना कहीं परफॉर्मेंस इसका बहुत अच्छा मिलने वाला है आपको। तो अगर ये यानी कि एफ सीरीज ले रहे हैं, ग्राफिक कार्ड लगाना है तो एफ सीरीज ही बाय करें, वो आपको मिलेगा 10 से ग्यारह हज़ार के बीच में अगर मिलता है तो लेना ठीक है। विदाउट एफ तेरह से चौदह हज़ार के बीच में मिलता है तो लेना सही होगा। इस तरीके से अगर आपका बजट टाइट है तो विदाउट एफ ले लीजिए, आगे चल करके आप इसको अपग्रेड कर सकते हैं ग्राफिक के साथ में, तो आपके लिए सही होगा। तो ये जो सीपीयू है ये gaming के लिए बहुत अच्छा परफॉर्मेंस देगा, लेकिन इससे ऊपर मिड रेंज का अगर सीपीयू बिल्ड करना है तो उसके लिए आप इतना जो पैसा खर्च करेगा इससे ऊपर जो जाता है वो gaming के साथ में स्ट्रीमिंग भी करने की कोशिश करता है। तो अगर आपको स्ट्रीमिंग भी करना है तो अब हम जो प्रोसेसर बताने वाले हैं वो आप बाय कर सकते हैं, वो आपके लिए अच्छा हो सकता है। तो उसके लिए आप आई फाइव में चले जाइए। आई फाइव के अंदर टेन फोर हंड्रेड एफ अगर आपको ग्राफिक कार्ड लगाना है तो आप ये प्रोसेसर बाय कर सकते हैं। इसका जो प्राइस है तेरह से चौदह हजार के बीच में रहे तो ठीक है, इससे ऊपर लेने लायक नहीं है। तो प्राइस का हमेशा ध्यान दें, इसके आसपास में मिल रहा है तो आप इसको बाय कर सकते हैं। इसके साथ में भी अगर आपको मजबूरी है कि नहीं ग्राफिक कार्ड का भी बजट नहीं है तो आप आई फाइव यही प्रोसेसर जो है आई फाइव टेन फोर हंड्रेड सिर्फ ले सकते हैं विदाउट एफ। इसके अंदर आपको डिस्प्ले आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। बाकी स्पेसिफिकेशंस की अगर हम बात करें तो ये सिक्स कोर ट्वेल्व थ्रेड्स का प्रोसेसर है, बेस फ्रीक्वेंसी 2.9 गीगाहर्ट्ज़ है और बूस्ट करने के बाद 4.3 गीगाहर्ट्ज़ तक आप इसको लेकर के जा सकते हैं। और विदाउट एफ जो है वो 15 से 16 हज़ार के बीच में आपको मिलेगा। इस रेंज के अंदर अगर मिलता है तो विदाउट एफ वाला अगर ग्राफिक कार्ड आपको नहीं लेना है तो इसको बाय कर सकते हैं। तो इस तरीके से दोस्तों ये सारे प्रोसेसर थे जो आज के रेट में लेना चाहिए। इसमें कौन सा मदरबोर्ड लगेगा उस पर हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर बात करेंगे। इसी प्रकार से हम राइजन के भी बारे में बात करेंगे। तो वन बाय वन वीडियोस को देखते रहें, चैनल के साथ बने रहें, हम सभी के बारे में डिटेल्स वीडियो लेकर के आएंगे। दोस्तों वीडियो कैसा लगा आपको समझ में, आपको कौन सा प्रोसेसर आपके रेंज में है, आपके हिसाब से सही है, कौन सा प्रोसेसर का फुल डिटेल्स चाहिए, कमेंट कीजिए, हम उस पर वीडियो बनाने की कोशिश करेंगे।
अगर वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक कर दें, पहली बार चैनल पर हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल पर क्लिक कर दें, क्योंकि मैं इस टाइप की बहुत सारी वीडियोस लेकर के आता रहता हूं जो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल साबित हो सकती है। दोस्तों मैं मिलता हूं नेक्स्ट किसी और अच्छी इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ में। पूरी वीडियो देखने के लिए आप लोगों का दिल से धन्यवाद करता हूं। आपका दिन शुभ हो।